रामदास चंद्रभान तड़स, एक किस्सा राजनीतिक सेवा और सामाजिक क्षेत्र के प्रति समर्पित श्री रामदास चंद्रभान तड़स, जो महाराष्ट्र के वर्धा जिला के देवली गांव में 1 अप्रैल 1953 को उनका जन्म हुआ। उन्होंने अपने जीवन को एक सामाजिक सेवक और राजनीतिक कार्यकर्ता के रूप में समर्पित किया है। उनके पिताजी किसान थे, जबकि मां कौशल्या तड़स एक गृहिणी थी। उनकी शिक्षा का आरंभ Vidarbha board on of secondary education से हुआ और वे एक कृषि उत्पादक और सामाजिक कार्यकर्ता बन गए। रामदास तड़स ने खुद को एक प्रमुख कुश्ती खिलाड़ी के रूप में साबित किया है और उन्होंने विदर्भ केसरी का शीर्षक जीता है। साथ ही जगरूप इंटरनेशनल कंपटीशन में भी शामिल हुए हैं। वह महाराष्ट्र कुश्तीगिर परिषद के उपाध्यक्ष, महाराष्ट्र राज्य कुश्ती परिषद के सदस्य और विदर्भ कुश्ती एसोसिएशन के कार्यकारी प्रमुख रह चुके हैं। उनकी राजनीतिक यात्रा भी काफी रोचक है। वह ने कांग्रेस के सदस्य के रूप में अपना करियर शुरू किया और 1985 में देवली म्यूनिसिपल काउंसिल के चेयरपर्सन बन गए। महाराष्ट्र विधान परिषद के सदस्य और महाराष्ट्र राज्य परिवहन निगम के निदेशक के रूप में उन्होंने अपनी सेवाएं दी। 2009 में उन्होंने भारतीय जनता पार्टी भाजपा में शामिल होकर नेतृत्व की ऊंचाइयों को छूने का साहस दिखाया। वह महाराष्ट्र राज्य इकाई के उपाध्यक्ष बन गए और 2014 और 2019 में वार्धा लोकसभा क्षेत्र से भाजपा के उम्मीदवार के रूप में चयन होने में सफल रहे। आर्थिक रूप से उनकी जमीन की संपत्ति की अंगीकृत मूल्य six fifty eight zero seven eight hundred twenty two रुपये है, जिसमें 99.11 लाख रुपये की चलनी जमीन संपत्ति और 5.59 लाख रुपये की अचल संपत्ति शामिल है। उन्होंने पार्लियामेंट में शिक्षा विभाग के अधिकारियों की वृद्धि के लिए आवाज उठाई और अपने क्षेत्र में सडे, डेकों और फ्लाईओवर्स के निर्माण के लिए प्रेरित किया। हालांकि कुछ परियोजनाएं अधूर हो रही हैं, जैसे कि हिंगनघाट जल सीवर परियोजना, जिसका कार्य सेवन वर्षों से शुरू हो रहा है। रामदास तड़स का संघर्षपूर्ण सफर एक सामाजिक कर्मयाणी और राजनीतिक उत्साही की कहानी है, जो उनके समर्पण और कड़ी मेहनत का परिणाम है। इसे जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इन रोचक कहानियों से जुड़े रहें।